X Y Z limited wants to purchase A B C limited by exchanging zero point seven of its share for each share of A B C limited. तो जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो ए बी सी लिमिटेड को उसके एक शेयर के बदले में अपने 0.7 शेयर्स इशू करके ए बी सी लिमिटेड को परचेज करना चाहता है। और रिलेवेंट फाइनेंशियल डाटा हमें यहाँ पे दे रखा है। First column X Y Z का है, दूसरा कॉलम ए बी सी का है। यहाँ पे हमें नंबर ऑफ शेयर्स दे रखा है, फिर ई पी एस आपको दे रखा है, फिर आपको मार्केट प्राइस यहाँ पे दे रखा है। सबसे पहला पूछा है कि हमें दोनों कंपनीज के ऊपर मर्जर, दोनों कंपनीज के जो ईपीएस है उनके ऊपर बताना है मर्जर का इम्पैक्ट, यानी दोनों कंपनीज के ईपीएस के ऊपर मर्जर का क्या इम्पैक्ट हुआ। तो हम इम्पैक्ट किस तरीके से बता सकते हैं कि प्री मर्जर ईपीएस इतना था, आपका पोस्ट मर्जर ईपीएस ये है, तो कंपेयर करके जो भी डिफरेंस होगा वो आपका इम्पैक्ट हो जाएगा। तो प्री मर्जर ईपीएस तो हमें पता है forty twenty eight, post merger EPS नहीं पता है। और पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला क्या होता है, ये पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूला होता है। तो इसमें न्यूमरेटर में क्या आती है, न्यूमरेटर में जो मर्ज फर्म है उसकी टोटल अर्निंग्स आती है। तो मर्ज फर्म की टोटल अर्निंग्स क्या होगी, number of shares into EPS कर दो तो आपकी टोटल अर्निंग्स आ जाएगी एक्स वाई जेड की, और इसमें कर दो तो आपकी टोटल अर्निंग्स आ जाएगी एबीसी की। इन दोनों अर्निंग्स को आप प्लस कर दो तो आपकी मर्ज फर्म की टोटल अर्निंग्स निकल करके आ जाएगी। तो जब प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा पाँच करोड़ बारह लाख। कितना आएगा, पाँच करोड़ बारह लाख आएगा। और हमें नीचे डेनोमिनेटर में क्या चाहिए, डेनोमिनेटर में हमें चाहिए जो मर्ज फर्म है उसके total of number of shares हमें चाहिए। तो मर्ज फर्म के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कैसे पता चलेगा, देखो मर्ज फर्म में दो एंटिटीज़ हैं, तो जो पहली एंटिटी है वो तो एक्वायरर कंपनी है, तो उसके पास तो total ten lakh number of shares हैं और वो रहेंगे। हाँ, जो एबीसी लिमिटेड है यानी जो दूसरी फर्म है जो कि टारगेट फर्म है उसके पास अभी चार लाख हैं, लेकिन उसको ये एक्स वाई जेड कह रहा है ना, मैं आपको आपके हर एक शेयर के बदले में ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर दूंगा, यानी चार लाख शेयर के बदले में मैं कितने नंबर ऑफ शेयर दूंगा, तो four lakh into zero point seven by one, यानी कितने नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे, दो लाख अस्सी हज़ार नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे एबीसी के पास। और मर्ज फर्म में एबीसी के पास कितने होंगे, दो लाख अस्सी हज़ार होगी हैं, और जो एक्स वाई जेड है उसके पास दस लाख होंगे, यानी टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे, बारह लाख अस्सी हज़ार। यानी हमारा ईपीएस कितना आएगा, तो ईपीएस हमारा आएगा यहाँ पे thirty six point fifty seven, यानी पोस्ट मर्जर जो ईपीएस आया वो कितना कितना है, thirty six point fifty seven का। प्री मर्जर तो ईपीएस हमें ऑलरेडी दे रखा था, हमें पोस्ट मर्जर ईपीएस चाहिए था कंपेयर करने के लिए। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ जो कंपैरिजन है वो कुछ हम इस तरीके से करते हैं, अभी मैं करके बताऊँगा तो देखना उसको अच्छे से। प्री मर्जर ईपीएस तो हमें पता है, प्री मर्जर ईपीएस का मतलब क्या हुआ, प्री मर्जर ईपीएस का मतलब हुआ कि जो एक्स वाई जेड है उसको एक शेयर के ऊपर पहले चालीस रुपये एक्स वाई जेड कमा रहा था, और जो ए बी सी है वो अपने एक शेयर के ऊपर अट्ठाईस रुपये पहले कमा रहा था। यही हुआ ना, अब पोस्ट मर्जर ईपीएस देख लेते हैं। पोस्ट मर्जर ईपीएस कितना आ रहा है? एक मिनट एक मिनट एक minute, sorry sorry sorry, forty आ रहा है यार, ये तो forty, post merger EPS forty आ रहा है। हाँ, तो पहले एक शेयर के ऊपर चालीस रुपये कमा रहा था और अब कितना कमा रहा है, यानी पोस्ट मर्जर कितना कमा रहा है, पोस्ट मर्जर भी चालीस कमा रहा है। अब ए सी, ए बी सी का देखते हैं। ए बी सी पहले एक शेयर के ऊपर ट्वेंटी एट रुपीज़ कमा रहा था, अब कितना कमा रहा है? अब एक्चुअल में ना उसको एक शेयर के बदले में ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर मिले हैं। तो अगर ज़ीरो, तो अगर एक शेयर फोर्टी कमाता है तो ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर कितने कमाएंगे, zero point into seven point seven से इंटू करते तो कितना आ गया, ट्वेंटी एट। यानी वो पहले भी ट्वेंटी एट कमा रहा था और बाद में भी ट्वेंटी एट कमा रहा है। तो कोई इम्पैक्ट हुआ ईपीएस के ऊपर? ईपीएस के ऊपर किसी तरीके का कोई इम्पैक्ट नहीं हुआ। तो जब भी हम इस तरीके का स्टेटमेंट बनाते हैं जिसमें हमें इम्पैक्ट निकालना हो, गेन या लॉस निकालना हो, या जब भी हम सिंपल से ध्यान रखो, जब भी हम कंपेयर करते हैं प्री मर्जर ईपीएस को कंपेयर करते हैं पोस्ट मर्जर ईपीएस से, प्री मर्जर एमपीएस को कंपेयर करते हैं पोस्ट मर्जर एमपीएस से, तो हम क्या करते हैं, हम जो टारगेट कंपनी है ना उसके लिए हम क्या निकालते हैं, एडजस्टेड ईपीएस या फिर एडजस्टेड एमपीएस निकलते, निकालते हैं। जो पोस्ट मर्जर एमपीएस या फिर जो पोस्ट मर्जर ईपीएस होता है ना वो एक्वायरर कंपनी का होता है। जो टारगेट कंपनी होता है उसके लिए हमेशा हमें क्या करना पड़ता है, हमें एडजस्टेड एमपीएस या फिर एडजस्टेड ईपीएस निकालना होता है। और एडजस्टेड एमपीएस या ईपीएस को हम क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंट ईपीएस या इक्विवेलेंट एमपीएस भी बोलते हैं हम। और इसको हम निकालते कैसे हैं कि जो भी पोस्ट मर्जर एमपीएस या ईपीएस हमारा आ रहा होता है उसको हम क्या करते हैं, Exchange Ratio से इंटू कर देते हैं। जब हम Exchange Ratio से इंटू करते हैं तो हमारा एडजस्टेड ईपीएस या फिर एडजस्टेड एमपीएस आ जाता है टारगेट कंपनी का, और इस तरीके से कंपेयर किया जाता है। ठीक, क्योंकि ये हम इसलिए ऐसा करते हैं ना क्योंकि जो इसमें हमें कंपेयर करना होता है, और कंपेयर यहाँ पे अगर प्री मर्जर में एक शेयर था तो एक शेयर के बदले में एबीसी के अब एक शेयर कितना शेयर में कन्वर्ट हो गया, तो यहाँ पे देखो ए जो ये था एबीसी था उसका जो एक शेयर है वो ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर्स में कन्वर्ट हो गया है। अब एक शेयर तो एबीसी का बचा नहीं, अब एक शेयर ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर के में कन्वर्ट हो गया, वो भी ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर किसके, एक्स वाई जेड के। तो ए बी, यहाँ पे एबीसी का एक शेयर कन्वर्ट हो गया एक्स वाई जेड के ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर के बारे, ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर्स के रूप में कन्वर्ट हो गया है। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, टारगेट कंपनी के लिए हमें एडजस्टेड ईपीएस या फिर एमपीएस निकालना पड़ता है। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी। फर्स्ट हमने कंप्लीट कर लिया। तो जो एक्स वाई जेड है उसने zero point seven exchange ratio है इसका ऑफर दिया था ए बी सी को, लेकिन ए बी सी को ये ऑफर पसंद नहीं आया। उसने बोला कि जो Exchange Ratio होगा ना वो वन इस टू वन का होगा। क्या होगा, वन इस टू वन का होगा।
तो जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो कह रही है कि जो यहाँ ए बी सी ने अगर exchange ratio one is to one का बोला ना तो बहुत ही सोच समझ को बोला होगा, इसको ज़रूर कोई ना कोई फ़ायदा हो रहा होगा। तो हमको ये जानना है कि जो Exchange Ratio है अगर वन इस टू वन होता तो जो ए बी सी लिमिटेड है उसको मर्जर में कितना गेन होता है, क्या होता है, गेन होता है यहाँ, ठीक है, गेन आपसे पूछ रहा है। और ये निकालते वक्त, गेन निकालते वक्त आपने ये एज्यूम करना है कि जो एक्स वाई जेड लिमिटेड का जो प्री मर्जर, प्री मर्जर जो पीई रेशियो है वो क्या होगा, सेम रहेगा पोस्ट मर्जर भी। लेकिन हमें तो यही नहीं पता ना कि जो प्री मर्जर पीई रेशियो वो है कितना एक्स वाई जेड लिमिटेड का, तो निकाल लेते हैं प्री मर्जर एम जो पी रेशियो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, M P S by E P S. M P S कितना ढाई सौ, ई पी एस कितना चालीस, यानी प्री मर्जर जो पी रेशियो निकला वो कितना निकला सिक्स पॉइंट टू फाइव का। तो ये कह रहा है क्वेश्चन में कि जब आप ए बी सी का जब आप गेन निकालोगे ना मर्जर से, ये निकालते समय आपने ये एज्यूम करना है कि जो पोस्ट मर्जर जो पीई रेशियो है वो कितना है आपका सिक्स पॉइंट टू फाइव ही है। तो हम निकाल लेते हैं। देखो गेन, जब भी हमें गेन निकालने के लिए बोलते हैं ना तो हम क्या निकालते हैं, हम कंपेयर करते हैं प्री मर्जर एमपीएस को पोस्ट मर्जर एमपीएस से। किसको कंपेयर करते हैं गेन निकालते वक्त? प्री मर्जर एमपीएस को पोस्ट मर्जर एमपीएस से कंपेयर करते हैं, और जो भी डिफरेंस होता है वो हमारा Gain/Loss होता है। तो प्री मर्जर एमपीएस तो हमें ऑलरेडी पता है ढाई सौ और एक सौ साठ। अब हमें क्या निकालना है, हमें पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालना है, ठीक है। तो ध्यान रखिए, मैं लिख ही देता हूँ यार, नहीं तो ना, तो ये हमें पता है प्री मर्जर एमपीएस ढाई सौ और एक सौ साठ, लेकिन पोस्ट मर्जर एमपीएस नहीं पता है। तो अब हम जितनी भी कैलकुलेशन करेंगे ना वो हम किसके लिए करेंगे, पोस्ट मर्जर एमपीएस के लिए। अब हम सारी सारी के सारी कैलकुलेशन करेंगे। तो एमपीएस हमें निकालना है। हाँ वो बात अलग है कि ये पोस्ट मर्जर है, तो एमपीएस आप कैसे निकाल सकते हैं? एमपीएस के दो फॉर्मूले होते हैं, या तो हमें मार्केट कैप पता हो तो हम क्या करेंगे, market cap divide by number of shares, तो हमें एमपीएस निकल करके आ जाएगा। या फिर दूसरा तरीका होता है पीई रेशियो निकालने का, पी रेशियो से निकाल सकते हैं हम, बट शर्त ये है कि अगर आप पोस्ट मर्जर एमपीएस निकाल रहे हो तो जो पीई रेशियो है उसमें सारी फिगर्स पोस्ट मर्जर की होनी चाहिए। अगर आप प्री मर्जर एमपीएस निकाल रहे हो तो सारी फिगर्स पी रेशियो में प्री मर्जर की होनी चाहिए। हम क्या निकाल रहे हैं, हम पोस्ट मर्जर एमपीएस निकाल रहे हैं, यानी जो पीई रेशियो है उसमें सारी की सारी फिगर्स या जो उसके फॉर्मूले हैं उसमें सारी की सारी फिगर्स पोस्ट मर्जर वाली होनी चाहिए, ठीक। तो ये देखो ये रहा, Post merger P ratio कितना है? सिक्स पॉइंट टू फाइव हमें ऑलरेडी बता रखा था, जो प्री मर्जर है उसी को आप क्या मानोगे? पोस्ट मर्जर मानोगे तो पोस्ट मर्जर पी रेशियो कितना? सिक्स पॉइंट टू फाइव अब हमें चाहिए पोस्ट मर्जर ईपीएस तो देखो पोस्ट मर्जर ईपीएस हमने ठीक यहाँ पे निकाला था, जब हम कंपेयर कर रहे थे ना कि ईपीएस के ऊपर क्या इंपैक्ट क्या हुआ तो हमने पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाला था, कितना निकाला था? फोर्टी बट हम ये यूज़ नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो निकाला था ना पोस्ट मर्जर ईपीएस इसमें हमने जो Exchange Ratio है ये zero point seven is to one वाला यूज़ किया था। अब हमें Exchange Ratio कौन सा यूज़ करना है? वन इस टू वन वाला Exchange Ratio हमें यूज़ करना है। तो हम ये वाला नहीं निकाल सकते, हमें दोबारा से निकालना पड़ेगा, इस Exchange Ratio का यूज़ करके पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालना पड़ेगा। तो फॉर्मूला आपका ये रहा। इसमें हमने क्या किया, जो Exchange Ratio वो वन इस टू वन रखा, तो हमारा जो ईपीएस है वो कितना आ गया? Thirty six point fifty six आ गया पोस्ट मर्जर ईपीएस। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस भी हमें पता चल गया कितना आ गया, thirty six point fifty seven का। और ये पोस्ट मर्जर एमपीएस हमें निकालना था, तो एमपीएस को हमने एक्स मान लिया, तो एक्स कितना आ गया, यानी पोस्ट मर्जर एमपीएस कितना आ गया, two twenty eight point fifty six का आ गया। तो देखो पोस्ट मर्जर एमपीएस हमें पता चल गया, प्री मर्जर एमपीएस हमें पता था, लेकिन टारगेट कंपनी के लिए हम क्या निकालते हैं, टारगेट कंपनी के लिए हम हमेशा एडजस्टेड एमपीएस या फिर एडजस्टेड ईपीएस निकालते हैं। तो इसके लिए हमें एडजस्टेड एमपीएस या ईपीएस निकालना पड़ेगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है एडजस्टेड एमपीएस ईपीएस कैसे निकालता है, या जो भी आपका एमपीएस या ईपीएस आया हो उसमें आप क्या करो, Exchange Ratio को इंटू कर दो। तो हमारा एमपीएस कितना है, two twenty eight point fifty six का, और इसमें हम क्या करेंगे, Exchange Ratio को मल्टीप्लाई कर देंगे। Exchange Ratio कितना है, वन इस टू वन। तो हमारा जो पोस्ट मर्जर सॉरी जो टारगेट या सॉरी टारगेट कंपनी का जो एडजस्टेड पोस्ट मर्जर एमपीएस आया वो कितना है, two twenty eight point fifty six ही आया। क्यों? क्योंकि exchange ratio one is to one ही था। तो अब कंपेयर कर लो, तो कंपेयर करोगे तो आप देखो कि, कि जो एबीसी लिमिटेड है इसको तो गेन हो रहा है, इसको तो क्या हो रहा है, गेन हो रहा है sixty eight point fifty six का, और जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है इसको लॉस हो रहा है twenty eight point forty four का। तो हमने यहाँ पे निकाल लिया, इसको क्या हो रहा है, इसको गेन हो रहा है कितना, अभी यार अभी तो निकालता हूँ, sixty eight point fifty six का इसको गेन हो रहा है, sixty eight point fifty six का इसको क्या हो रहा है, गेन हो रहा है। अब पूछ रहा है कि इस Exchange Ratio <clears throat> की हेल्प से हमें ये बताओ कि जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है उसके शेयर होल्डर्स को कितना लॉस हो रहा है। तो हमने अभी बताया ना कितना लॉस हो रहा है, हमने ऑलरेडी निकाल लिया twenty one point forty four का लॉस हो रहा है। देखो इन्होंने भी बाद में यहाँ पे निकाला है, हमने ऑलरेडी एक में ही निकाल लिया था, ठीक। <clears throat> फिर फोर्थ में क्या बोला है, determine the maximum exchange ratio acceptable to share holders of X Y Z limited assuming X Y Z limited wants to maintain same M P S. अब देखो <clears throat> पहले ऑफर दिया <clears throat> एक्स वाई जेड ने, इसमें बोला zero point seven is to one का रखते हैं, ए बी सी नहीं माना, ए बी सी बोला वन इस टू वन का रखते हैं, लेकिन वन इस टू वन का रखने में क्या हो रहा है, जो एक्स वाई जेड के जो शेयर होल्डर्स हैं उनको लॉस हो रहा है। हमने यहाँ पे देखा लॉस हो रहा है यहाँ पे, ठीक। तो अब ये कह रहे हैं कि जो एक्स वाई जेड लिमिटेड है वो एक ऐसा Exchange Ratio चाहते हैं जिसमें उनको लॉस ना हो। वो क्या चाहते हैं, अपना जो पुराना एम पी एस है ना उसको मेंटेन करके रखना चाहते हैं। तो पुराना एम पी एस है कितना, पुराना एम पी एस इनका ढाई सौ रुपये का है। आप देखो ऊपर डाटा में ढाई सौ रुपये का है। तो ये ढाई सौ रुपये के एम पी एस को मर्जर होने के बाद भी मेंटेन करना चाहते हैं और इस ढाई सौ के एम पी एस को मेंटेन करते हुए आप उन्हें एक ऐसा कोई Exchange Ratio बताओ जो कि इन्हें एक्सेप्टेबल हो। तो देखो <clears throat> जो Exchange Ratio होता है ना उसके दो फॉर्मूले होते हैं। एक तो सिंपल सा अभी तक आप पढ़ते आ रहे थे parameters of target company divide by parameters of acquirer company. तो ये तो नॉर्मल Exchange Ratio हम निकालते हैं, लेकिन जब भी आपसे मैक्सिमम Exchange Ratio पूछी हो, क्या पूछी हो आपसे, मैक्सिमम Exchange Ratio पूछी हो और कंडीशन किसकी तरफ से हो, एक्वायरर कंपनी की तरफ से कंडीशन हो। तो देखो इसमें मैक्सिमम Exchange Ratio पूछी है, जो कंडीशन है वो एक्वायरर कंपनी की तरफ से है। तो हम कौन सा Exchange Ratio वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं, हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं। इसका लॉजिक मैं अभी आपको बताता हूँ। जो zero point seven is to one होता है इसको हम किस तरीके से पढ़ते हैं, इसको हम इसी तरीके से पढ़ते हैं ना, zero point seven four one, यानी एक शेयर के लिए आपको ज़ीरो पॉइंट सेवन शेयर्स मिलेंगे। तो इसको किस तरीके से पढ़ेंगे कि टारगेट कंपनी के पास अगर इतने शेयर एग्जिस्ट करते हैं तो उसको इतने शेयर्स इशू किए जाएंगे। बात तो एक ही है, यहाँ पे पर शेयर बेसिस पे बात करी जा रही है, यहाँ पे टोटल बेसिस पे बात की जा रही है, है ना। तो Exchange Ratio को हम इस तरीके से, इसमें हम इस तरीके से मैक्सिमम Exchange Ratio निकालेंगे। अब देखो इस मैक्सिमम Exchange Ratio को निकालते वक्त हमें existing shares of target company तो पता है कितने हैं, फोर लाख। टारगेट कंपनी कौन सी है, टारगेट कंपनी हमारी एबीसी है। एबीसी के एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं, फोर लाख के। तो डेनोमिनेटर तो हमें पता है, न्यूमिनेटर बस हमें निकालना पड़ेगा। अब देखते हैं न्यूमिनेटर हमें पता है या निकालना पड़ेगा। <clears throat> तो न्यूमिनेटर में है कि जो शेयर्स हैं वो कितने इशू किए जाएंगे किसको, टारगेट कंपनी को, यानी जो एक्स वाई जेड है वो ए बी सी को कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू करेगा। तो <clears throat> पहले तो हमें पता होना चाहिए कि जो मर्ज फर्म है उसमें टोटल कितने नंबर ऑफ शेयर्स होंगे। तो अगर हमें पता चल गया कि चलो मर्ज फर्म में एक्स नंबर ऑफ शेयर्स होंगे, तो एक्स में से ten lakh number of shares तो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं जो कि एक्स वाई जेड के पास है, यानी टोटल में से अगर इतने एक्स वाई जेड के पास है तो इतने कितने इशू, इतने शेयर्स टारगेट कंपनी को इशू करने पड़ेंगे। तो हम आराम से निकाल सकते हैं क्योंकि हमें, हमें पता है कि एग्जिस्टिंग शेयर्स कितने हैं एक्वायर कंपनी के पास। बस हमें क्या पता करना है कि जो टोटल जो मर्ज फर्म है उसमें कितने टोटल नंबर ऑफ शेयर्स होने चाहिए। तो हम सबसे पहले ये निकालते हैं कि जो मर्ज फर्म है उसमें टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने होने चाहिए। <clears throat> अच्छा, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स निकालने के ना दो तरीके होते हैं। पहला तरीका तो आपका हो सकता है कि टोटल अर्निंग्स डिवाइडेड बाय, लिख करके ही दिखा देता हूँ यार, बहुत कचरा हो गया यहाँ पे तो। Total earnings divided by EPS अगर आप कर दोगे तो आपकी टोटल नंबर ऑफ़ शेयर्स आ जाएँगे। दूसरा तरीका हमारा ये होता है कि market cap divide by MPS कर दो, उस केस में भी आपका टोटल नंबर ऑफ़ शेयर्स निकल करके आ जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन में इन्होंने बोला कि आपको जो एमपीएस है ना वो सेम रखना है। एमपीएस क्या रखना है? सेम रखना है, पुराना वाला प्री मर्जर एमपीएस ही चाहिए। तो हमें एमपीएस को बेस लेना पड़ेगा, यानी हमें ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। ठीक, तो यानी हमें क्या, हमें, हम किस तरीके से number total number of share निकालेंगे? Market cap divide by MPS से, जिसमें कि एमपीएस हमें पता है, हमें मार्केट कैप निकालना है। ठीक है, तो मार्केट कैप कैसे निकलेगा? मार्केट कैप निकालने के लिए दो तरीके होते हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप MPS into number of share करके मार्केट कैप निकाल सकते हो। मार्केट कैप मतलब market capitalisation, MPS into number of shares. दूसरा तरीका आप पीई रेशियो की मदद से इनडायरेक्टली भी निकाल सकते हो। तो देखो पी रेशियो की तरफ से हम कैसे निकालते हैं इनडायरेक्टली। अच्छा, हम एमपीएस से क्यों नहीं निकाल रहे हैं, हम पीई रेशियो की मदद से क्यों निकाल रहे हैं? हम एमपीएस से इसलिए नहीं निकाल रहे हैं ना क्योंकि हमें एमपीएस तो पता है, लेकिन हमें total number of shares of merge firm तो नहीं पता है ना, हमें वही तो निकालना है। MPS into number of shares करते हैं, एक इस तरीके से निकलता है मार्केट कैप, है ना, मार्केट कैप इस तरीके से निकलता है। तो हम क्या कर रहे हैं अभी इन दोनों को डिवाइड करके हम यही तो निकालना चाह रहे हैं। अगर हमें यही पता होता तो हम सिंपल से एम पी एस से इंटू ना कर देते, तो हम ये वाला फॉर्मूला तो सिंपल वाला तो यूज़ कर नहीं सकते, हमें पीई वाला, पी रेशो वाला हमें यूज़ करना पड़ेगा। ठीक, <clears throat> तो पी रेशो ये होता है। इसमें अगर मैं ऊपर न्यूमरेटर में और डेनोमिनेटर में नंबर ऑफ शेयर्स से दोनों को इंटू कर दूँ तो क्या, क्या कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि आपस में क्या हो जाएंगे, आपस में ये सेट ऑफ हो जाएंगे अगर मैं काटना चाहूँ तो, यानी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। ठीक है, दोनों में सेम सेम मैंने क्या किया, इंटू किया है, सेम नंबर से मैंने इंटू किया तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। ठीक है, अब देखो M P S into number of shares को मैं क्या लिख सकता हूँ, मार्केट कैप लिख सकता हूँ, और E P S into number of shares को मैं क्या लिख सकता हूँ, टोटल अर्निंग से लिख सकता हूँ, सिंपल। तो अब हमारी टोटल अर्निंग्स क्या है, पी रेशियो तो हमें पता है सिक्स पॉइंट टू फाइव का है, टोटल अर्निंग्स क्या है, टोटल अर्निंग्स तो अभी हमने, मैंने यहाँ पे निकाली थी ना कि टोटल अर्निंग हमारी कितनी होगी, पाँच करोड़ बारह लाख रुपए की। बताया था आपको ये total number of shares into EPS, इसकी टोटल अर्निंग आ जाएगी, फिर इसके total number of share into EPS कर दोगे तो इसकी टोटल अर्निंग आ जाएगी, इन दोनों को प्लस कर दोगे आप तो आपकी क्या आ जाएगी, पाँच करोड़ बारह लाख की टोटल अर्निंग्स आ जाएगी। ठीक है, तो टोटल अर्निंग हमारी कितनी आएगी, पाँच करोड़ बारह लाख रुपए की टोटल अर्निंग आ गई। अब एक सवाल आपके मन में और आएगा कि सर हम EPS into number of shares करके भी तो कर सकते थे, बिल्कुल कर सकते थे, लेकिन क्या हमें नंबर ऑफ शेयर्स पता है? हमें नंबर ऑफ शेयर्स ही तो निकालने हैं, हमें नंबर ऑफ शेयर्स तो पता ही नहीं है, इसलिए तो हम इस तरीके से निकाल रहे हैं। ठीक है, और दूसरी बात, हमें ईपीएस भी नहीं पता है। क्या आपको पोस्ट मर्जर ईपीएस आपको पता है? नहीं पता है, क्योंकि पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालने के लिए क्या चाहिए आपको? आपको एक तो number, total number of share चाहिए, ऊपर से आपको Exchange Ratio भी चाहिए। तो हमें ना तो Exchange Ratio पता है, ना टोटल नंबर ऑफ शेयर्स पता है, इसलिए हम सिंपल ये वाला फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते। हाँ, लेकिन टोटल अर्निंग्स हमें पता है। इन मतलब ये अलग अलग फिगर तो यूज़ नहीं, हमें नहीं पता है, लेकिन इन दोनों का टोटल हमें पता है। कितना टोटल अर्निंग्स हमें पता है? पाँच करोड़ बारह लाख, यानी पाँच सौ बारह लाख हमें ये पता है। तो मार्केट कैप हम कैसे निकालेंगे? सिक्स पॉइंट टू फाइव यानी PE ratio into total earnings कितना आएगा आपका? बत्तीस सौ लाख आपका आ जाएगा टोटल मार्केट कैप। तो देखो मार्केट कैप आपका आ गया, एमपीएस आपको पता है ढाई सौ है, तो आपका नंबर ऑफ शेयर्स आराम से निकल जाएंगे। Total number of shares merge firm में कितने होने चाहिए? तो देखो ये आपका मार्केट कैप निकल के आया, तो market cap divide by pre merger MPS, तो यानी कितने नंबर ऑफ शेयर्स होने चाहिए जो मर्ज फर्म है उसमें, उसमें आपके पास बारह लाख अस्सी हज़ार टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आएंगे। इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा बारह लाख अस्सी हज़ार शेयर्स। अब बारह लाख अस्सी हज़ार टोटल मर्ज फर्म में होने चाहिए। मेरे पास अभी कितने हैं एग्जिस्ट करते हैं? टेन लाख शेयर्स एग्जिस्ट करते हैं, यानी टारगेट कंपनी के, सॉरी जो एक्वायर्ड कंपनी है उसके पास ten lakh number of shares exist करते हैं। यानी जो टारगेट कंपनी है, अगर एक्वायर्ड कंपनी के पास ten lakh number of shares exist करते हैं तो जो एक्वायर्ड जो तो जो टारगेट कंपनी है उसको कितने नंबर ऑफ शेयर्स हमें एग्जिस्ट जो है इशू करने पड़ेंगे? तो twelve point eight lakh minus ten lakh is equal to two point eight lakh, यानी टू पॉइंट एट लाख हमें इशू करने पड़ेंगे। यानी देखो हमें ये पता चल गया कि कितने number of share target company को जो है इशू करने पड़ेंगे, टू पॉइंट एट लाख इशू करने पड़ेंगे। और अभी कितने शेयर एग्जिस्ट करते हैं इसके पास? फोर लाख शेयर एग्जिस्ट करते हैं टारगेट कंपनी के पास। तो Exchange Ratio हमारा क्या हो गया नया, two point eight is to four, ये हमारा मैक्सिमम Exchange Ratio है। देखो इन्होंने भी यहाँ पे यही निकाल रखा है, two point eight is to four, इन्होंने भी यहाँ पे यही निकाल रखा है, यही आ रहा है। ठीक, तो आपका सवाल हो गया सॉल्व। किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो, कोई भी क्वेरी हो आपकी, तो आप कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी या प्रॉब्लम डाल दें और मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा, आपको मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा।